हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ के सी यू एट के जो है एडमिशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। जिन भी बच्चों ने ए एम यू के लिए अप्लाई करा है, आपने सी यू एट form में अप्लाई करा होगा ए एम यू के लिए, लेकिन आपको चेक कर लेना है कि आपने Eligibility Criteria फुलफिल किया है या नहीं किया है। उसके लिए आपको ए एम यू की साइट से पे आप जो है ये सप्लीमेंट सी यू एट का डिटेल जो है इन्फॉर्मेशन ब्राउचर डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपको जो है सिक्स पेजेस का है, इसका Pdf आपको हमारे टेलीग्राम पेज पे मिल जाएगा, Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप जो है साइट पे विजिट करके amu controller exams dot com पे आप साइट विजिट करके जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात आती है कि आपको डाउनलोड करके चेक क्या करना है। जैसे मान लीजिए आपने B S C honours home science में अप्लाई किया है, तो आपने जो Eligibility Criteria ए एम यू ने कहा है, जैसे कि test पेपर के रिगार्डिंग का है, तो क्या आपने ये सब्जेक्ट जो है चूज़ करे हैं या नहीं करे हैं? क्योंकि अगर आपने ये सब्जेक्ट चूज़ नहीं करे होंगे तो आप एडमिशन्स के लिए जो है ऑलरेडी एलिजिबल नहीं होंगे, क्योंकि ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़रूरी चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, अब ए एम यू के फॉर्म्स जो है अगर हम बात करें सी यू एट के वेबसाइट्स पे, आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आप किसी भी यूनिवर्सिटीज़ के लिए अप्लाई करें, चाहे ए एम यू हो, चाहे डी यू हो, चाहे जामिया हो, चाहे बी एच यू हो, चाहे बी आर अंबेडकर हो, चाहे अदर कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हो, जो भी सी यू एट में पार्टिसिपेट कर रही है, आपको पर्टिकुलर यूनिवर्सिटीज़ का सेपरेट form भी फिल करना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर आपने ये test पेपर जो है लिए हैं सारे, जैसे इंग्लिश सेक्शन वन ए से आपने चूज़ किया, फिजिक्स सेक्शन टू से, केमिस्ट्री सेक्शन टू से और बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, होम साइंस, इसमें से कोई भी एक, तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल होंगे और आपको यही मार्क्स जो है, जो भी आपके सी यू एट में स्कोर आएगा, आपको इन सब्जेक्ट के मार्क्स ही जो है अपलोड करने होंगे। ऐसे ही बी ए ऑनर्स के लिए यहाँ पे आपको बता रखा है कि कौन सा test देना है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश और जनरल test. आगे और देख लेते हैं, B A honours women studies के लिए यहाँ भी आपको कौन सा test देना था, इंग्लिश और जनरल test. तो जो भी test है यहाँ पे आपको मेंशन है, तो अगर आपने ये test दिए हैं तो आप एलिजिबल होंगे एडमिशन्स के लिए, अदरवाइज़ जो है आप एलिजिबल नहीं होंगे। बाकी जैसे ही टाइम टू टाइम कुछ भी अपडेट्स आएगा आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, thank you.